इस वीडियो में उदाहरण पंद्रह का हल करेंगे। देखिए इसमें क्या कहता है, रिक्त स्थानों को भरिए। देखिए इस खाली स्थान को भरना है, यानी देखिए ग्यारह बट्टा चौबीस को किस संख्या से भाग देंगे कि माइनस ग्यारह बट्टा पंद्रह होगा। तो देखिए इसको हल करते हैं। देखिए मान लेते हैं, माना ग्यारह बट्टा चौबीस भाग, यानी इसको भाग देंगे ए बट्टा बी सी, भाग देने के बाद प्राप्त होगा माइनस ग्यारह बट्टा पंद्रह, ये मान लिए, ठीक है। अब ए ए और बी का जो मान निकलेगा वो आंसर होगा, ठीक है। तो देखिए इतना बराबर इतना, या या लिख सकते हैं, ठीक है, या इस प्रकार इम्प्लाई निशान लगा सकते हैं, एक ही बात, इतना बराबर इतना अर्थात इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं। देखिए ग्यारह बट्टा चौबीस, ये भाग को गुना में बदल देंगे तो बी ऊपर चला जाएगा और ए नीचे, ठीक है, और ये माइनस ग्यारह बट्टा पंद्रह। अब देखिए बी बट्टा ए, ये गुना में इसको इधर लाएंगे तो क्या होगा, देखिए माइनस ग्यारह बट्टा पंद्रह गुना में लाएंगे तो ये ऊपर चला जाएगा, यानी ये नीचे वाला ऊपर चला जाएगा और ये ऊपर वाला नीचे आ जाएगा। इसको थोड़ा समझ लेते हैं। देखिए जैसे देखिए यहाँ गुना में है तो इसको इधर लाएंगे, जैसे देखिए दो एक्स बराबर दस होता है तो ये गुना में है तो क्या करते हैं, एक्स बराबर ये गुना में तो इसको इधर लाते हैं बट्टे में, यानी दस को दो से भाग दे रहे हैं, तो वही चीज़ यहाँ हो रहा है। देखिए जैसे माइनस ग्यारह बट्टा पंद्रह इसको इधर लाएंगे तो क्या होगा, देखिए क्या है ग्यारह बट्टा चौबीस इस प्रकार होगा। इसको दोबारा इस प्रकार लिख सकते हैं। देखिए ग्यारह बट्टा माइनस ग्यारह बट्टा पंद्रह भागा, यानी इस बट्टे में जाने इसको भाग दे रहे हैं। जैसे यहाँ देखिए दो से दस को भाग देंगे तो ये ग्यारह बट्टा चौबीस, तो इसको जब गुना में बदलेंगे तो ये पलट जाएगा, चौबीस ऊपर नीचे ग्यारह, ठीक है। तो ये दो स्टेप ना करके हम डायरेक्ट इस स्टेप को लिख दिए, तो अब ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से देखिए अब इसको काटेंगे तो देखिए ये कट जाएगा पाँच तिया पंद्रह और ये तीन आठ तिया, सॉरी ये आठ तिया कट जाएगा, आठ तिया चौबीस, ठीक है, आठ तिया चौबीस और पाँच तिया पंद्रह, इसको काट देंगे माइनस एक ग्यारह और ये एक ग्यारह में कट जाएगा। तो यहाँ से देखिए बी बट्टा ए क्या आ जाएगा, माइनस ग्यारह, देखिए माइनस आठ, देखिए एक गुना आठ आठ बट्टा पाँच, माइनस आठ बट्टा पाँच। अब इसको पलट देंगे, ए ऊपर कर देंगे बी नीचे कर देंगे, तो यहाँ से ये भी पलट जाएगा, तो पाँच बट्टा माइनस आठ हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए माइनस को आप ऊपर में लिख सकते हैं, यानी ए बट्टा बी बराबर माइनस पाँच बट्टा आठ। माइनस चिन्ह को ऊपर कैसे लिखते हैं, ये पहले ही बता चुके हैं। देखिए यहाँ माइनस आठ है, इसको भी माइनस एक से गुना करेंगे, इसको भी माइनस एक से गुना करेंगे तो ये ऊपर चला जाएगा। तो बार बार करके दिखाने की आवश्यकता नहीं है, आप डायरेक्ट लिख सकते हैं। आप चाहे तो यहाँ भी लिख दें इतना बराबर इतना, या इसको ऐसे लिख दें, उससे कोई दिक्कत नहीं, यानी दोनों का मान एक ही है, दोनों बराबर है, यानी इतना बराबर आप लिख सकते हैं। देखिए जैसे देखिए पाँच बट्टा माइनस आठ बराबर लिख सकते हैं माइनस पाँच बट्टा आठ, दोनों बराबर ही है। बार बार इसको करके दिखाने की आवश्यकता नहीं है। तो इस प्रकार ये हल हो जाता है। अब इसका आंसर चाहे तो जांच करके आप देख सकते हैं कि आएगा क्या नहीं। देखिए जैसे ग्यारह बट्टा चौबीस, आंसर कितना आया माइनस, इसको भाग देंगे माइनस पाँच बट्टा आठ से, तो देखिए ग्यारह बट्टा चौबीस इसको पलटेंगे तो आठ ऊपर पाँच नीचे आ जाएगा, ठीक है। यहाँ से काटेंगे, देखिए आठ तिया चौबीस कट जाएगा, देखिए एक अट्ठे तीन अट्ठे, तो यहाँ से देखिए ग्यारह और पाँच तिया कितना आ गया, पाँच तिया पंद्रह, ये माइनस, अब माइनस को ऊपर ले जाएंगे तो देखिए आंसर भी जांच हो गया यहाँ से। देखिए यहाँ कितना आंसर है माइनस ग्यारह बट्टा, देखिए माइनस ग्यारह बट्टा पंद्रह, यानी यहाँ आंसर क्या हो जाएगा माइनस पाँच बट्टा आठ, ये आंसर हो गया, ठीक है। चाहे आप ऐसे लिख सकते हैं, इसको ऐसे लिख सकते हैं। देखिए अतः रिक्त स्थान यानी खाली स्थान, रिक्त स्थान पर माइनस पाँच बट्टा आठ होगा।